हेलो दोस्तों, a very good morning to all of you और स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes पे। तो शिक्षा जगत से जुड़ी हुई खबरों को आज देखेंगे। तो लोक सेवा आयोग की आ, कुछ प्रमुख खबरें हैं जो मैं आपको बताऊंगी। और एसएससी सीएचएसएल की परीक्षा आज से, उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर प्रीति सेवानिवृत्त, स्कूल चलो अभियान की शुरुआत आज से और अन्य कुछ महत्वपूर्ण खबरें। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, लोक सेवा आयोग की पहली जो खबर है कि छह शिकायतकर्ता के कलमबंद बयान के बाद जारी हुए सम्मन, एपीएस के चयनितों को सीबीआई का सम्मन। लोक सेवा आयोग की भर्तियों में भ्रष्टाचार की शिकायत की जांच कर रहे सीबीआई ने अपर निजी सचिव एपीएस 2010 की भर्ती चयनित अभ्यर्थियों को सम्मन जारी किया है। इन्हें पूछताछ के लिए दिल्ली स्थित सीबीआई मुख्यालय बुलाया गया है। सीबीआई ने यह कदम इस भर्ती में अनियमितता की शिकायत करने वाले छह छात्रों को कलमबंद बयान दर्ज के करने के बाद जो है वो उठाया है। तो कलमबंद बयान पिछले दिनों गोविंदपुर में सिंचाई विभाग के डॉक बंगले में बने सीबीआई कैंप कार्यालय में दर्ज किया गया था। शिकायतकर्ताओं से उनकी शिकायत के संबंध में साक्ष्य भी लिए गए। तो सौ लोगों को है जो है वो सम्मन जारी किया गया है और सीबीआई टीम जो है दिल्ली रवाना हो गई है। सीबीआई के एक आला अफसर के साथ प्रयागराज आई टीम आयोग में पड़ताल एवं शिकायतकर्ताओं के बयान दर्ज करने के बाद सोमवार की सुबह दिल्ली रवाना हो गई है। तो देखिए, इसमें शिकायत क्या क्या है। तो इसमें पहली शिकायत ये है, अव्वल तो यह है कि चयनित हुए अभ्यर्थियों ने ट्रिपल सी की फर्जी मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाया है। सीबीआई ने इस शिकायत की पुष्टि के लिए उन संस्थाओं से डाटा एकत्रित किया जहां मार्कशीट और प्रमाण पत्र लगाने की बात कही गई। अब इसी आधार पर चयनित अभ्यर्थियों ने पूछताछ कर उनके बयान जो है दर्ज किए जाएंगे। दूसरी शिकायत क्या है? दूसरी शिकायत ये है कि कंप्यूटर टेस्ट और हिंदी में मॉडरेशन के बाद नंबर के घटने बढ़ने की है। शिकायतकर्ताओं ने कहा है कि मॉडरेशन कर कुछ खास अभ्यर्थियों को ज़्यादा तो कुछ को कम नंबर दिए गए हैं। सूत्रों का कहना है कि सीबीआई इस बारे में आयोग के अफसरों और कर्मचारियों का बयान दर्ज कर चुकी है और अब वह चयनित अभ्यर्थियों से पूछताछ करेंगी। तीसरी शिकायत क्या है कि तीसरी शिकायत ये है कि चयनित अभ्यर्थियों के आयोग और शासन के अफसरों के संबंध को लेकर है, जिसमें कहा गया है कि चयनित अभ्यर्थी आयोग और शासन के अफसरों के करीबी या फिर रिश्तेदार हैं। इस बारे में भी चयनितों से पूछताछ की जाएगी। अगली खबर ये है कि जाते जाते विवादों में फंस गए आयोग के अध्यक्ष अनिरुद्ध। तो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष प्रोफेसर अनिरुद्ध सिंह यादव के कार्यकाल का सोमवार को अंतिम दिन है, यानी कि आज उनका अंतिम दिन है। कार्यकाल के ठीक एक दिन पहले आयोग ने आयुर्वेदिक चिकित्सा अधिकारी के 325 पदों पे अंतिम परिणाम घोषित किया। खास बात यह है कि यह परिणाम रविवार को छुट्टी के दिन जारी किया गया। परिणाम में 30 जून की तिथि दर्ज है। परिणाम आयोग की बैठक में जारी किए जाते हैं।
इसकी अध्यक्षता आयोग के अध्यक्ष करते हैं, जबकि बैठक में आयोग के सभी सदस्य और सचिव मौजूद रहते हैं। प्रतियोगी छात्र इस पर आपत्ति जता रहे हैं। इनका आरोप है कि कार्यकाल के अंतिम दिन और रविवार को परिणाम जारी करना आयोग में पनपे भ्रष्टाचार को दर्शाता है। तो प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति मीडिया प्रभारी अवनीश पांडे का कहना है कि आयोग को 2013 से लंबित जेई और एपीएस भर्ती के परिणाम की चिंता नहीं है। वेबसाइट उप सचिव की ओर से जारी रिजल्ट में साफ तौर पर लिखा है कि इस भर्ती का इंटरव्यू 20 जून को पूरा हो गया है। तो देखिए, कल हुई थी बैठक। आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि आयोग की बैठक शनिवार को हुई थी, जिसमें परिणाम जारी करने का फैसला लिया गया था। आयोग कर्मी चले गए थे, इसलिए परिणाम वेबसाइट पर अप, जो है अपलोड नहीं किया जा सका। परिणाम में 30 जून की तिथि दर्ज होने पर उनका कहना है कि निर्णय शनिवार को हुआ था, पर परिणाम रविवार को जारी किया गया। तो देखिए 10 से 20 जून तक हुआ था इंटरव्यू। आयुर्वेदिक चिकित्सा अधिकारी का इंटरव्यू 10 से 20 जून तक हुआ था और इंटरव्यू में ग्यारह सौ बानवे अभ्यर्थियों में से दस सौ उनचास शामिल हुए थे। परिणाम आयोग की वेबसाइट पर देखा जा सकता है। तो पाँच मुकदमे के अधीन परिणाम, यह परिणाम जो है इस भर्ती को लेकर हाईकोर्ट में चल रही पाँच याचिकाओं के अधीन घोषित किया गया है। यह याचिकाएँ भर्ती में शामिल अलग-अलग अभ्यर्थियों की ओर से अलग-अलग मामलों में दाखिल की गई हैं। आयोग की ओर से जारी पत्र में कहा गया है कि परिणाम इन याचिकाओं में होने वाले अंतिम निर्णय के अधीन रहेगा। अगली खबर भी लोक सेवा आयोग से ही है कि 100 से अधिक अफसर सीबीआई मुख्यालय तलब। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में गड़बड़ी की जाँच कर रही सीबीआई उसकी परत दर परत खोलने में जुटी हुई है। एक सप्ताह तक जाँच करने के बाद सीबीआई टीम रविवार की सुबह दिल्ली रवाना हो गई है। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। तो यूपीपीएससी की 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 के बीच हुई परीक्षाओं व परिणाम की जाँच में सीबीआई की टीम 24 जून को प्रयागराज आई थी। सीबीआई के एडिशनल डिप्टी एसपी चंद्रदीप ने चंद्रदीप जी के नेतृत्व में पहले चक्र की जाँच शुरू की। तो जो है सीबीआई पूरी तरीके से लगी हुई है जाँच में और उम्मीद है कि पारदर्शिता आएगी इसमें जाँच के दौरान। अगली खबर भी लोक सेवा आयोग से ही है। तो नए आयोग अध्यक्ष सी से जो है सीधा संवाद चाहते हैं प्रतियोगी छात्र। भ्रष्टाचार मुक्ति मोर्चा के बैनर तले छात्रों ने रविवार को बैठक की और इस पर जोर दिया कि आयोग के नए अध्यक्ष प्रभात कुमार को प्रतियोगी छात्रों से उनकी समस्याओं के बारे में सीधा संवाद करना चाहिए। नए अध्यक्ष को प्रतियोगी छात्रों को एक मंच पर बुलाकर उनसे वार्ता करनी चाहिए और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग शुचिता की बहाली के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए। बैठक में मोर्चा अध्यक्ष कौशल सिंह समेत मनोज सिंह, हर्षवर्धन और जो है प्रतिमा सिंह, प्रतिभा सिंह, रश्मि, प्रवीण सिंह, मयंक पांडे, वैभव सिंह, इंद्रदेव मिश्र, नाजिर हुसैन आदि मौजूद रहे।
अगली खबर जो है वो एसएससी से लेकर है तो कर्मचारी चयन आयोग की सीएचएसएल परीक्षा आज। तो कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की सीएचएसएल 2018 परीक्षा 1 जुलाई को आयोजित की जाएगी। परीक्षा ऑनलाइन मोड में तीन पालियों में सुबह 10 से 11 बजे दोपहर और दो से शाम चार बजे से जो है पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। देश भर में तकरीबन 31 लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किए हैं। इसमें एसएससी मध्य क्षेत्र में आठ लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ पचासी अभ्यर्थी शामिल है। मध्य क्षेत्र के लिए पंद्रह शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें नौ शहर यूपी और छः शहर बिहार के हैं। इलाहाबाद की परीक्षा के लिए और जो है सड़सठ हज़ार पाँच सौ तिरालीस अभ्यर्थी पंजीकृत हैं और इसके लिए बारह केंद्र बनाए गए हैं। अगली खबर यह है कि उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर प्रीति सेवानिवृत्त। तो उच्च शिक्षा निदेशक जो है प्रीति गौतम रविवार 30 जून को रिटायर हो गई हैं। उनके साथ संयुक्त निदेशक जो है उच्च शिक्षा डॉक्टर दिलीप कुमार भी सेवानिवृत्त हो गए हैं। डॉक्टर प्रीति गौतम की जगह संयुक्त निदेशक डॉक्टर डीपी शाही को निदेशक पद पर चार्ज सौंपा गया। वह कार्यवाहक निदेशक के तौर पर ज़िम्मेदारी संभालेंगे। तो कार्यवाहक शिक्षा निदेशक डॉक्टर डीपी शाही अपने सादगी, ईमानदारी और नियमानुसार कार्य करने के लिए उच्च शिक्षा विभाग में विभाग में जो है वो जाने जाते हैं। डॉक्टर शाही और निदेशालय के तमाम अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने डॉक्टर प्रीति गौतम और डॉक्टर दिलीप कपूर की भावभीनी विदाई की। तो देखिए, अगली खबर है, स्कूल चलो अभियान की शुरुआत आज से। प्रदेश भर में सोमवार से स्कूल चलो अभियान की शुरुआत शुरू होगी, यानी कि आज से। तो कार्यक्रम की शुरुआत के लिए मुख्यमंत्री वाराणसी जा सकते हैं, लेकिन अभी तक इसकी आधिकारिक सूचना नहीं है। स्कूल चलो अभियान शारदा 31 जुलाई तक चलाया जाएगा और इस दौरान 6 से 14 वर्ष तक के हर बच्चों को स्कूल लाकर नामांकन कराया जाएगा। तो अगली खबर यह है कि डेढ़ महीने की छुट्टियों के बाद आज खुलेंगे स्कूल। तो गर्मी की छुट्टियों के बाद सोमवार से स्कूलों में चहल पहल लौट आएगी। तकरीबन सवा महीने की छुट्टी बिताकर ऊर्जा से भरे हुए बच्चे स्कूल में पहुंचेंगे। परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्कूलों में सुबह आठ से एक बजे तक कक्षाएँ चलेंगी। माध्यमिक स्कूलों में सुबह साढ़े सात से साढ़े बारह बजे तक की कक्षाएँ चलेंगी। पहले दिन बेसिक शिक्षा विभाग की ओर से सुबह साढ़े छः बजे आज़ाद पार्क से स्कूल चलो अभियान की रैली निकाली जाएगी, जो नाजरेत अस्पताल से होते हुए जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान डायट तक जाएगी। रैली में कोरांव, बहादुरपुर, धनुपुर, कौड़िहार, होलागढ़, सोराव, चाका, कौंधियारा के पैंतीस पैंतीस बाइकर्स हिस्सा लेंगे। बीएसए संजय कुमार कुशवाहा ने बताया कि शिक्षकों को निर्देशित किया गया है कि पहले दिन सभी बच्चों को बची हुई किताबें वितरित कर दी जाएँ। खंड अधिकारियों के माध्यम से किताबें स्कूलों में पहुँचा दी गई हैं और साथ ही 15 जुलाई से पहले सभी बच्चों को दो दो सेट गुणवत्ता निःशुल्क यूनिफॉर्म भी बांटी जानी चाहिए। जिला विद्यालय निरीक्षक आर एन विश्वकर्मा ने सभी प्रधानाचार्यों को निर्देशित किया है कि पहले दिन से पठन पाठन सुनिश्चित करें।
शासन की मंशा के अनुरूप गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराते हुए माहवार तय पाठ्यक्रम को पूरा करें। वह स्कूलों को निरीक्षण करने जो है निकलेंगे। तो देखिए, परिषदीय प्राथमिक, उच्च प्राथमिक स्कूलों में पहले दिन बटेगी किताबें। एक से पंद्रह जुलाई के बीच सभी बच्चे को देंगे दो दो सेट यूनिफॉर्म। तो अंग्रेजी स्कूलों में भी डेढ़ महीने बाद लौटेगी रौनक। तो प्रमुख अंग्रेजी स्कूलों में सोमवार से रौनक लौटेगी और एक जुलाई को सेंट जोसेफ कॉलेज खुल रहा है। नए प्रिंसिपल फादर थॉमस कुमार की अगुवाई में पठन पाठन कार्य शुरू होगा। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। गाइस प्लीज़ आप अगर मेरा वीडियो देखते हैं तो लाइक करने में क्या प्रॉब्लम है, please like my video and subscribe my channel and share too. Thank you very much.